Hello viewers, welcome to my YouTube channel Food and Fitness, मैं हूँ कीरन, आज की इस वीडियो में हम discuss करेंगे क्या आप भी नसों में होने वाले दर्थ से परिशान हैं, जाने इसके कारण, लेक्षन और उपचार, वीडियो शुरू करने से पहले करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब, सब्सक्राइब के साथ एक गंट वीडियो मिस ना हो, तो फ्रेंड्स नरफ पेन यानि नसों में दर्थ एक बहुत परिशान करने वाली समस्या है, इसके चलते इंसान चलने फिनने में भी बहुत तकलीफ महसूस करता है, नसों में दर्थ के सही मतलब और इसके उपचार के बारे में जानने के लिए इस वी पेन किसी खास नरफ में होता है, नरफ पेन में जलन, समवेदन हीलता या एक से अधिक नरफ में दर्थ फैलने की समस्या हो सकती है, नसों में दर्थ से कोई भी नरफ प्रभावित हो सकती है, नसों में दर्थ के सही मतलब और उपचार के बारे में आईए जानते हैं, नसो जैसे सिफलिस और लाइम डिजीज, पारफाइरिया, नजदीकी अंगों से नर्व पर दबाब पढ़ना, नर्व में सूजन या तकलीफ, नर्व के लिए खत्रे या गंबीर समस्याएं, दिकतर मामलों में इसके कारण का पता नहीं चलता. नर्व पेन एक जटिल और क्रोनिक तकलीफ दिया स्थिती है, जिसमें वास्तविक समस्या समाप्त हो जाने के बाद भी नर्व दर्द स्थाई रूप से बना रहता है, नर्व पेन में दर्द शुरू होने और रोग की पहचान होने में कुछ दिन से लेकर कुछ महिनों लग नर्व को थोड़ा सा भी नुकसान पहुंचने पर या पुरानी चोट ठीक हो जाने पर भी दर्द शुरू हो सकता है, नसों में दर्द के लक्षन नमबर एक, जलन की अनुबती, समवेधन हींता और पूरे नर्व में दर्द नमबर दो, बोड़ी के प्रभावित भाग की गती और कार्या परनाली, मास पेशियों की कमजोरी, दर्द या नर्व की शती के कारण अवरूद हो जाती है, दर्द अचानक उठता है और बहुत तेज होता है, जैसे कोई नुकीली चीज चुब रही हो या जलन की होती है, यह दर्द लगातार रह सकता है या रुक रुक कर होता है, नमबर तीन, छूने या दुबाने से यह दर्द महसूस होता है, और चलना फिरना भी कश्ट दैक हो सकता है, नमबर चार, प्रभावित नर्व के पत्थ में दर्द रहता है या यह दर्द बार बार होता ह जाँच और रोग का निदान किसी एक जाँच से नरव पेन की पहचान नहीं की जा सकती। नसों में धर्द हो तो स्टार्टिंग में डोक्टर आपके लक्षनों और दर्द के विवरण के साथ शारीरिक जाँच से रोग के पहचान का पर्यास करते हैं। आपके शारीरिक जांच से नर्व पेन का पता चल जाता है वचा में ऐसमाने अनुबती, गहरी टेंडर रिफ्लेक्स में कमी या मासपेशियों का कम होना प्रभावी शेतर में पसीना कम निकलना, नर्व के पास शपर्स से दर्द या सूजन महसूस होना ट्रिगर प्वाइंट या ऐसा शेतर जहां हलके से चू देने से भी दर्द शुरू हो जाए दांतों की जांच जिसमें फेशियल पेन को जनम देने वाली दांतों की समस्याई शामिल नहीं है पर भावी शेतर के लाल हो जाने या सूजन आने जैसे लक्षन जिससे संकर्मन, हड़ी तूटने या रूमेटाइट अर्थराइटिस की स्थिती की पहचान में साहेता मिले नर्व पेन का उप्चार नर्व पेन का इलाज समानेते कठिन है और प्राइद दर्द से रहात देने वाले इलाजों से इस दर्द में कोई अंतर नहीं आता आपको कई प्रकार के चित्सा पदितियों को अजमाने की अवश्कता होती है ताकि पता चल सके कि कौन सी पनाली आपके लिए फाइदे मन है कभी कभी स्वैम या समय के साथ हालत में खुद बेखुद सुधार आ जाता है चूंकि नर्व पेन का इलाज असान नहीं है इसके उप्चार के मुख्य लक्षन है दर्द की तिवर्ता कम करना स्थाई दर्द से जूजने में आपकी साहिता करना आपके दैनिक जीवन पर दर्द का प्रबाव कम करना अगर किसी आंतरिक बिमारी जैसे डाइब्टिस के कारण दर्द हो रहा है तो इसका पता चलने पर अगर इस बिमारी का इलाज संबव है तो इलाज करना चाहिए डाइब्टिस के रोग्यों में शूगर पर कड़े नियंतन से यूरोलीजिया में लाब होता है कभी कभी ट्यूमर या किसी अन्या वज़य से नरव पर दबाब पढ़ने की वज़य से उसमें दर्द होता है ऐसी स्थिती में जिस कारण से दबाब पढ़ रहा है उसे सरजरी से हटाने की जुरूर्थ होती है फ्रेंट्स आज मैंने आपको बताया है नसों में होने वाले दर्द के कारल, लक्षन और उपचार एक इंपोर्टेंट बाद अगर आप अपनी इंगलिश की वर्ड पावर को इंप्रूब करना चाते हैं तो हुमारे इस चैनल को विजिट करना ना भूले इसका लिंक दिस्क्रिप्शन बुक्स में आपको मिल जाएगा आज की इंफर्मेशन अगर अच्छी लगी हो तो मुझे कुमेंट करके बताना मत बूलना और मेरे वीडियो को करना है देर सारा लाइक और शेयर और मेरे चैनल को करना है सब्सक्राइब ओके बाई बाई